सभी को जय मसीह की। आज जिस वचन का हम अध्ययन करने जा रहे हैं वो वचन भजन संहिता चैप्टर 34 वर्स 4 एंड 5 से लिया गया है। मैं यहोवा के पास गया, तब उसने मेरी सुन ली और मुझे पूरी रीति से निर्भय किया। जिन्होंने उसकी और दृष्टि की उन्होंने ज्योति पाई और उनका मुंह कभी काला ना होने पाया। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, मुस्कान नाम की एक लड़की थी। मुस्कान असफल होने से डरती थी क्योंकि वह अपने जीवन में कई बार असफल रही थी। महत्वपूर्ण परीक्षाओं में असफलता से लेकर नए व्यवसाय शुरू करने की कोशिशों में असफलता के विभिन्न रंगों को उसने देखा था और अब मुस्कान अपने जीवन में पूरी तरह से असफलता को महसूस कर रही थी। मुस्कान का मानना था कि वह अब अपने जीवन में कभी भी सफल नहीं होगी क्योंकि हर बार वो अपने जीवन में असफलता को देखती थी। मुस्कान ने असफलता के डर को अपने जीवन में मजबूत स्थान दिया था। मसीह में भाई बहनों, लेकिन किसी ने मुस्कान के साथ प्रभु यीशु के सुसमाचार को साझा किया और उसे विश्वास था प्रभु यीशु को स्वीकार करने और अपने जीवन को उसके वचन के अनुसार चलाने की शुरुआत करने के बाद उसने महसूस किया कि उसकी असफलता का डर नए जीवन के लिए अलग था जो अब वह मसीह में थी। मसीह में भाई बहनों, जब मुस्कान की शादी हुई, लेकिन वह इतनी डर गई थी कि यह रिश्ता वह चला नहीं पा रही थी। उसे असफलता के डर ने पूरी तरह से घायल कर दिया था। उसने डर को डर को अपने जीवन में इतना मजबूत स्थान बना बना लिया था कि वो हर कार्य को असफलता की नज़र से देखती थी। मसीह में भाई बहनों, अपने शांत समय के दौरान एक सुबह जब वह पवित्र शास्त्र के संपर्क में आई, जब उसने महसूस किया कि उसके डर से निपटने का सबसे प्रभावी तरीका प्रभु की तलाश करना था और उन्हें अपने ऊपर डालना था। समय के साथ जैसा कि उसने ऐसा करना सीखा, परमेश्वर के वचनों को ग्रहण करना सीखा, परमेश्वर के वचनों के अनुसार अपना जीवन जीवन चलाना सीखा, तब उसने देखा कि हर बार वह अपने डर पर विजय पाती गई। और मुस्कान ने अपने जीवन में सभी डर पर विजय हासिल की। मसीह में भाई बहनों, डर लोगों के खिलाफ दुश्मन के सबसे मजबूत हथियारों में से एक है। इससे विश्वास कमजोर होता है और ताकत कम हो जाती है। अगर कोई विश्वासी अपने डर पर विजय प्राप्त कर सकता है तो वह पहले ही अपनी अधिकांश लड़ाई जीत चुका है। मसीह में भाई बहनों, दाऊद गोलियत को हरा सकता था क्योंकि वह बाकी इज़राइल की तरह उससे नहीं डरता था। इस वजह से वह विश्वास के साथ, प्रभु के विश्वास के साथ गोलियत के सामने जाता था। लेकिन डर हमेशा इस संबंध में बाधा डालता है। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि हम अपने डर को दूर करना सीखें। हम विश्वासियों के रूप में अपने जीवन को जीना सीखें। मसीह में भाई बहनों, आज ये जानते हुए कि अपने डर से निपटने का सबसे प्रभावी तरीका उन्हें नकारना नहीं है, डर से दूर भागना नहीं है, बल्कि उस समय प्रभु की तलाश करना है और प्रभु के वचनों को ग्रहण करना है। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह हम एक और वचन पढ़ते हैं। वन पतरस चैप्टर फाइव वर्स सेवन हमें बताता है, अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है। Praise the Lord. दाऊद ने इस रहस्य को समझा और अपने डर पर विजय प्राप्त कर ली और विश्वास के साथ गोलियत के सामने आगे बढ़ता गया, जिसने उसकी जीत को सुनिश्चित किया, क्योंकि उसने अपने जीवन से डर को पूरी तरह से निकाल दिया था और पर, परमेश्वर के विश्वास से वो पूरी तरह से भर चुका था। इसलिए दाऊद ने गोलियत को मारा और अपनी विजय को हासिल किया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह हम पवित्र शास्त्र में एक और वचन को पढ़ते हैं। वन यूहन्ना चैप्टर फाइव वर्स फोर हमें बताता है, क्योंकि जो कुछ परमेश्वर से उत्पन्न हुआ वह संसार पर जय प्राप्त करता है, और वह विजय जिससे संसार पर जय प्राप्त होती है वह हमारा विश्वास है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मसीह में भाई बहनों, दुनिया पर विजय पाने वाली जीत हमारा विश्वास है। विश्वास के द्वारा ही हमारे अंदर जीत आती है। और मसीह में भाई बहनों, जो डर है वो विश्वास का रुकावट डालने वाला है। इसलिए मसीह में भाई बहनों, सबसे पहले हमें अपने डर को अपने जीवन से बाहर निकालना है और पिता परमेश्वर के वचनों को ग्रहण करना है, पवित्रताई में अपने जीवन को बिताना है और पिता परमेश्वर के विश्वास में मजबूत होना है। तब पिता परमेश्वर के हर विश्वास से हम अपने जीवन में हर कार्य में सफलता प्राप्त करेंगे। हालेलुया।
अब हम प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर, सुबह से लेकर शाम तक आपने हमें संभाले रखा, उसके लिए धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, मुझे हमेशा आप आपकी तलाश करने में मदद करें, आपके वचनों में ढलने में मेरी मदद करें, आपकी पवित्रता के अनुसार मैं अपना जीवन बिताऊं। आप हमेशा अपना भय मुझ में रखें, हमेशा विश्वास की जीत में चलने में मेरी मदद करें। ये प्रार्थना है पिता परमेश्वर। धन्यवाद पिता परमेश्वर, जितने भी इस समय हमारे साथ प्रार्थना में जुड़े हैं पिता परमेश्वर, जितने भी हमारी प्रार्थना को सुनते हैं पिता परमेश्वर, उन सब में वो सब लोग तेरे विश्वास से भरे पिता परमेश्वर, तेरे आशीर्वाद तेरी महिमा से भरे पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सब पर अपना आशीष भरा हाथ रख, विश्वास से उन्हें भर पिता परमेश्वर, हर डर उनके मन से निकाल पिता परमेश्वर, चिंता भय परेशानी संकट क्लेश उनके घरों से और उनके मनों से बाहर जाएं पिता परमेश्वर का समर्थ और विश्वास से वो भर जाएं। पिता परमेश्वर सब लोगों के लिए आशीष और बरकतें मांगते हैं पिता परमेश्वर, सब तेरे नाम से पिता परमेश्वर, सबके सबको तेरे नाम से पिता परमेश्वर आशीष और बरकत मिले पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर प्रार्थना करते हैं बच्चों के लिए पिता परमेश्वर, तेरे विश्वास में वो बढ़ते जाएं पिता परमेश्वर, तेरे वचनों में वे मजबूत होते जाएं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सब बच्चों को अपने बल और शक्ति से भर, वो आप अपना जीवन पिता परमेश्वर के वचनों के अनुसार बिताएं और अपने जीवन में हर जगह हर कार्य में विजय हासिल करते जाएं। पिता परमेश्वर ये हमारी प्रार्थना है। पिता परमेश्वर हम प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए जो इसमें डिप्रेशन में अपना जीवन बिता रहे हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर जो लोग इस समय वायरस से डरते हैं पिता परमेश्वर, उन्हें लगता है कि कभी भी उनके जीवन का अंत हो सकता है, लेकिन विश्वास रखिए मसीह में भाई बहनों कि पिता परमेश्वर हर समय आपके साथ है। वो हर समय आपको संभालता है, वो आपको अपनी पंखों की आड़ में छिपा कर रखता है, वो आपको ऊंचे स्थान में छिपा कर रखता है, क्योंकि हमने पिता परमेश्वर को अपना शरण स्थान माना है। पिता परमेश्वर अपने बच्चों को कभी भी नहीं छोड़ता है, ना तो वह कभी त्यागता है। आज तक आप आप हर वायरस से बचे हैं तो पिता परमेश्वर की दया से। पिता परमेश्वर ने आपको अपने पंखों की आड़ में छिपा कर रखा है। पिता परमेश्वर ने अपने वचनों में कहा है कि कोई भी वायरस, कोई भी विपत्ति, कोई भी महामारी तेरे घर के निकट नहीं आ सकती, क्योंकि पिता परमेश्वर हमारे मध्यस्थ में है। हमने पिता परमेश्वर को अपने जीवन में प्रथम स्थान दिया है। पिता परमेश्वर हमेशा हमें और हमारे जीवन को सुरक्षित रखेंगे। हालेलुया।
हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर सब लोगों के लिए पिता परमेश्वर जो इस समय पिता परमेश्वर बीमार हैं पिता परमेश्वर, उन सबको पिता परमेश्वर बीमारी से निजात दे पिता परमेश्वर। वो तेरे नाम से चंगाई पाने पाए पिता परमेश्वर। वो पिता परमेश्वर तेरे नाम से उठ खड़े होने पाए पिता परमेश्वर। इसी समय उन्हें सब बीमारियां छोड़ने पाए पिता परमेश्वर। यह हमारी प्रार्थना है पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर जो इस समय पिता परमेश्वर अपने विवाह को लेकर, अपनी शादी को लेकर बहुत चिंतित हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उन सब बच्चों के बंद रास्ते खोल पिता परमेश्वर, जल्द से जल्द उनकी शादी हो पिता परमेश्वर, उन्हें अच्छे से अच्छा लाइफ पार्टनर मिले पिता परमेश्वर, जो आप पर विश्वास करता हो और आपके वचनों के अनुसार अपना जीवन बिताता हो पिता परमेश्वर, वो उनके जीवन में जीवन साथी बनकर आए पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उनके जीवन में ये कार्य होने पाए पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। जितनी भी हम अपनी प्रार्थनाएं पिता परमेश्वर आपके चरणों में रखते हैं, आप उन प्रार्थनाओं को सुनते हैं पिता परमेश्वर और उनका उत्तर देते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर इसमें पूरे देश को पिता परमेश्वर तेरे चरणों में लेकर आती हूँ पिता परमेश्वर। जो पिता परमेश्वर इस समय पूरे नेशन का हाल है पिता परमेश्वर, वो सब कुछ तेरे मैं चरणों में सौंपती हूँ पिता परमेश्वर। सब बड़े बड़े अधिकारियों को आपके चरणों में सौंपती हूँ पिता परमेश्वर। जो भी वो देश के लिए फैसला ले पिता परमेश्वर, वो फैसले में पिता परमेश्वर आपकी रज़ा हो पिता परमेश्वर। वो सब फैसले शांतिपूर्ण हो पिता परमेश्वर। सबको पिता परमेश्वर समझ और बुद्धि दे पिता परमेश्वर, ताकि जो भी देश के लिए फैसला हो पिता परमेश्वर, वो सही फैसला हो पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर से ही हमारी प्रार्थना है। प्रार्थना सुनने के लिए पिता परमेश्वर धन्यवाद। प्रार्थना सुनने के लिए पिता परमेश्वर धन्यवाद। विश्वास से भरने के लिए धन्यवाद। डर और भय को निकालने के लिए धन्यवाद। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। इस सब प्रार्थनाओं पर अपनी आशीष और महिमा रख पिता परमेश्वर। ये हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन।